नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत। दोस्तों, अगर आप अपने घर पर solar सिस्टम इंस्टॉल करवाए हुए हैं या करवाने वाले हैं कोई ऑन ग्रिड solar सिस्टम, ऐसे में मैंने एक चीज़ बहुत नोटिस की है कि जब आप वेंडर के थ्रू ये सिस्टम लगवाते हैं तो कई बार earthing में बजट काट लेते हैं, पैसे काट लेते हैं, जिसकी वजह से आपको सही प्रॉपर earthing करके नहीं देते। क्योंकि earthing में बहुत सारी चीज़ें लगती हैं। earthing का एक ओल्ड स्कूल भी है जो पुराने तरीके से earthing की जाती है, एक नई प्रैक्टिस है earthing की। और अगर आपकी सही earthing नहीं होती तो ये समझिएगा कि आपने जो चार लाख, पाँच लाख, दो लाख जितना भी रुपया आपने solar सिस्टम में इन्वेस्ट किया है, वो रुपये आपका कभी भी जलकर बर्बाद हो सकता है अगर एक सही तरीके से earthing नहीं की गई। एक्चुअल में ऑन ग्रिड solar सिस्टम के ऊपर earthing की जाती है, पर वो सही earthing नहीं की जाती। ये एक सबसे बड़ी समस्या है। हमें तो लगता है कि हाँ earthing बताते हैं, earthing करके चले जाते हैं, पर बाय डिफ़ॉल्ट अगर कभी हैवी करंट फ्लो आता है तो आपका सारा सिस्टम तबाह हो जाएगा, आपके इक्विपमेंट तबाह हो जाएंगे। तो ऐसे में आज के इस वीडियो में मैं आपको ऐसी गजब की नॉलेज देने वाला हूँ earthing के मामले में कि ये समझिएगा कि जो इंस्टॉलर हैं, इंस्टॉलर्स भी इसके बारे में बहुत से लोग नहीं जानते कि सही earthing क्या है। पर इस जो भी ये 10 से 15 मिनट का वीडियो हो, अगर आप ये देखते हैं तो मेरी गारंटी है कि 100% आप earthing एक्सपर्ट हो जाएंगे। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ कि जब भी आप आपके घर पर कोई solar सिस्टम इंस्टॉल हो या earthing की जाए तो आप खड़े होकर कुछ वक्त वहाँ देखिए, चीज़ें को समझिए कि जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ वो उस हिसाब से चीज़ें कर रहे हैं या सिर्फ खाना पूर्ति करके आपका सिस्टम इंस्टॉल करके जा रहे हैं जिसकी लाइफ का कोई भरोसा नहीं है। इसके साथ ही आपके कुछ ऐसे सवालों के जवाब भी दूंगा जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और लोग अक्सर ये चीज़ पूछा करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। चैनल पर नए हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि solar से जुड़ी हुई जो भी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन होगी वही सिर्फ हमारे चैनल पर आपको देखने को मिलेगी। आप यहाँ पर जो भी ये चीज़ें देख रहे हैं ये सारी चीज़ें हमारे earthing में यूज होती हैं। और यहाँ पर ये ब्लैक एंड ब्राउन भी देख रहे हैं, इसके बारे में भी बताऊंगा, मतलब टोटल नॉलेज इस वीडियो में मिल जाएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। इसके लिए चलना पड़ेगा हम लोगों को अपनी नेक्स्ट स्लाइड पर। ये आपको थोड़ा सा बोरिंग ज़रूर लग सकता है, पर अगर आप समझेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा मज़ा आने वाला है और बहुत अच्छी नॉलेज आपको मिलने वाली है। कई बार लोगों का सवाल रहता है कि हमारे घर पर स्पेस नहीं है earthing के लिए, कोई स्पेस नहीं है, तो ऐसे में हम earthing करें कि ना करें और क्यों करें। इसका मतलब मैं आपको समझा देता हूँ कि earthing क्यों करें, क्योंकि ये भी एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर है कि हमें earthing करनी क्यों चाहिए। देखिए दोस्तों, सपोज that आप एक कोई मकान बनवाते हैं, मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर समझते हैं, आपने कोई एक मकान बनवाया और उसके ऊपर आपने छत छत भी बनवा दी, पर जब भी आपने छत बनवाई और उसमें अगर आप कोई ड्रेनेज होल नहीं देते हैं, कोई पाइप नहीं देते हैं, तो ऐसे में क्या होगा कि अगर हैवी रेन होता है, पानी बरसता है, तो वो पानी हमारी इस छत पर भरा रह जाएगा। ऐसे में ये पानी लीक करके अंदर भी जा सकता है, तो जो हमारे घर के सामान हैं वो तो सामान ख़राब होंगे ही, साथ में हमारी छत भी ख़राब हो जाएगी। तो इस वजह से हम लोग वहाँ पर ड्रेनेज होल देते हैं कि ऊपर से पानी आया और यहाँ से हमारा ड्रेनेज होल से पानी निकल कर चला गया। जितनी बड़ी छत होगी उतने ज़्यादा ड्रेनेज होल होंगे। पर इसको आप कनेक्ट करके देखिएगा एक सोलर सिस्टम के साथ, जो एक सोलर सिस्टम के साथ होती है कि जितना बड़ा हमारा सोलर सिस्टम होगा, जितने किलोवाट का नंबर ऑफ सोलर सिस्टम होगा, उसी हिसाब से हमें earthing करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर भी आपका उस सवाल का जवाब मिलने वाला है कि हाउ मैनी अर्थिंग्स, मतलब हमें कितनी अर्थिंग्स करनी चाहिए, और वो अगर हम उतनी earthing नहीं कर पा रहे हैं बाय डिफ़ॉल्ट जो एक मानक है, तो उसके अल्टरनेटिव में हमें कितनी नंबर ऑफ earthing करनी चाहिए। उसके साथ कई लोगों को ये एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट लगता है, तो यही समझ लीजिएगा अगर आपको एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट लगता है तो जो आपकी ये छत है ना, ये छत कब आपकी टूट कर गिर जाएगी इसका पता नहीं चलेगा। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि एक्चुअल में हमें कौन सी earthing करनी चाहिए, क्योंकि एक नॉर्मल earthing आती है, एक होती है और एक chemical earthing होती है। तो यहाँ पर भी कई लोगों को ये सवाल रहता है कि किस earthing की तरफ जाएं, और इसके साथ ही कॉपर की earthing करें कि जीआई पाइप की earthing करें, कौन सी एकदम गुड और परफेक्टनिस्ट वाली स्किल्स होने वाली है जो हमारे सिस्टम को प्रोटेक्ट कर सके। एक्चुअल में दोस्तों देखिए, जब मेगावाट में प्लान इंस्टॉल किए जाते हैं तो बहुत बड़ी बड़ी फर्में इस पर काम करती हैं, बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां करती हैं काम, तो जो एकदम प्रॉपर सेटअप के साथ, एकदम सिस्टमेटिक पैटर्न के साथ काम करती हैं, और वो इतने बड़े प्लांट्स होते हैं कि वहाँ पर हर एक चीज़ रिसर्च के थ्रू की जाती है। पर डोमेस्टिक स्तर पर, डोमेस्टिक स्तर इन द सेंस जैसे हम लोग ऑन ग्रिड या ऑफ ग्रिड सोलर सिस्टम अपने घर पर लगा रहे हैं, 10 किलोवाट या उससे कम का सिस्टम लगा रहे हैं, तो ऐसे में हमें कितनी earthing करनी है। तो ये सारे आई थिंक आपको ये पॉइंट क्लियर हो गए होंगे मैं किन के बारे में बात करना चाह रहा हूँ। और अगर अभी तक ये वीडियो आप देख रहे थे तो गारंटी है कि बहुत कुछ सीख कर जाएंगे इस वीडियो के थ्रू आज और इस प्रेजेंटेशन के थ्रू। अगर अच्छी लगे तो बिना लाइक किए हुए दोस्तों मत जाइएगा। तो सवाल नंबर एक कि एक्चुअल में करेक्ट earthing है क्या? तो दोस्तों करेक्ट earthing हमारी दो टाइप्स की होती है, एक होती है नॉर्मल earthing और दूसरी होती है chemical earthing. Chemical earthing जो होती है वो आज की डेट में की जाती है, और नॉर्मल earthing की अगर बात करें तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, चारकोल ले लेते हैं, रॉक सॉल्ट ले लेते हैं और 3 मीटर के लमसम डिग गड्ढा कर लेते हैं, और उसके बाद हम लोग लेयर बाई लेयर चारकोल और रॉक सॉल्ट को बनाकर earthing कर देते हैं। पर ये जो तरीका है ना, ये तरीका बहुत पुराना तरीका हो चुका है। और ये मानेंगे कि जैसे आज की डेट में हम लोग पॉली पैनल से एन टाइप टॉपकॉन टेक्नोलॉजी के पैनल पर पहुंच चुके हैं, ये उससे भी ज़्यादा बीच का डिफरेंस रखता है ये नॉर्मल earthing वाला। तो अगर 2024 में आपके यहाँ या आप ये नॉर्मल earthing करवा रहे हैं तो मैं रिकमेंड करूँगा आप इस earthing की तरफ ना जाएँ। आज की टेक्नोलॉजी में एडवांस चीज़ें आ चुकी हैं, आपको जाना है chemical earthing में। अब chemical earthing ऐसा नहीं है कि कोई लिक्विड हमने भर दिया earthing करते टाइम हो गई हमारी chemical earthing, जी नहीं। यहाँ पर आपको जो chemical earthing करनी है उसके लिए कंपाउंड बैग्स आते हैं।
कंपाउंड बैग हमारे डिफरेंट डिफरेंट क्वांटिटी में आते हैं, 40 केजी और 50 केजी की क्वांटिटी में ये कंपाउंड बैग हमें देखने को मिलते हैं। इन कंपाउंड बैग में क्या होता है, इन कंपाउंड बैग में देखिए एक तो चारकोल और रॉक सॉल्ट, ये तो बेसिक प्रैक्टिस है, ये हम लोग कभी नहीं छोड़ते, पर इसके साथ यहाँ पर आपको एंटी कोरोजन मिक्सचर भी देखने को मिलता है। अगर आप chemical earthing कराते हैं तो वो ये समझिएगा twenty time much more effective है हमारी नॉर्मल earthing के थ्रू। पर अब हम chemical earthing करा रहे हैं तो उसके बाद भी देखिए अब एक सेकेंड स्टेप की बात करते हैं जिसके बारे में शायद बहुत कम लोगों को पता होगा कि यहाँ पर जब हम लोग केमिकल कंपाउंड का बैग लेने जाते हैं तो एक में हमें ब्लैक कलर का केमिकल कंपाउंड मिलता है और दूसरे में ब्राउन कलर का केमिकल कंपाउंड मिलता है। और अगर हमें डोमेस्टिक स्तर पर करानी है, मतलब हमें अपने घरेलू स्तर पर करानी है पाँच किलो या दस किलो वाट तक के लिए ये chemical earthing, तो हमें कौन सा केमिकल कंपाउंड चुनना है? तो हमें चुनना है ब्लैक केमिकल कंपाउंड। इस केमिकल कंपाउंड के अंदर मैंने बता दिया चारकोल, रॉक सॉल्ट और एंटी कोरोजन होता है। और इसकी जो प्रॉपर earthing का सही तरीका है वो होता है तीन मीटर का अप्रॉक्सीमेटली हम लोग एक बिग गड्ढा खोदते हैं और उसके बाद हम लोग इसी के अंदर earthing कर देते हैं। और जो ब्राउन केमिकल कंपाउंड होता है वो थोड़ा सा डिफरेंस होता है। इसके लिए जैसे मान मान लीजिए हमारे पास जो ट्रांसफार्मर वाली earthing की जाती है जहाँ पर मतलब बहुत ज़्यादा हैवी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस हमें रन कराने हो, ऐसी कंडीशन में हम लोग ये बहुत मॉइस्चर कम हो, ड्राई जो हमारा सॉइल हो वो ड्राई हो, तो ऐसे में हम लोग ब्राउन केमिकल कंपाउंड की earthing करते हैं। इस ब्राउन केमिकल कंपाउंड में हमारा क्ले, विंटोनाइट, रॉक सॉल्ट और चारकोल का कॉम्बिनेशन होता है और ये वाली earthing की जाती है 10 से 15 मीटर तक। तो आपको ये ब्राउन वाली ना कराकर ब्लैक वाले केमिकल कंपाउंड की earthing करवानी है। तो यहाँ तक आई होप आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। अब हम लोग चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ और कुछ नया और सीखते हैं। तो अब क्वेश्चन आएगा कि सबसे जो बेस्ट तरीका है, हमारा बेस्ट तरीका क्या है chemical earthing कराने का, हम कैसे earthing कराएं जिससे हमें कोई ठग ना पाए। और जब आप पर किलो वाट साठ हज़ार रुपये दे रहे हो ना दोस्तों, तो याद रखिएगा कि आपको सही earthing करवाने का हक है। ऐसे में आपको क्या देखना है, और जब आपकी earthing हो तो ज़रूर खड़े होकर कुछ वक्त दीजिए और देखिए। नंबर एक पर आपको यहाँ पर इलेक्ट्रोड earthing करानी है। ये ऐसे आपको इलेक्ट्रोड देखने को मिलेंगे जिसमें पूरा उनका स्पेसिफिकेशन लगा लिखा होगा कि कॉपर का है, ब्रास का है, क्या मिक्सचर का बना हुआ है, इसकी लेंथ क्या है, इसका डायामीटर क्या है, और ये सारी चीज़ें आपकी उसमें होंगी। इसका सिंपल सा तरीका है कि आप मार्केट में जाकर तीन मीटर की जो किट है, अगर डोमेस्टिक स्तर पर करा रहे हैं तो थ्री मीटर वाली किट आप यहाँ पर परचेज कर सकते हैं विद कंपाउंड के साथ। ये मत भूलिएगा, विद कंपाउंड के साथ। और वो कंपाउंड होना चाहिए हमारा ब्लैक कंपाउंड अगर हम घर पे घरेलू स्तर पर ये earthing करवा रहे हैं तो। ये earthing एक बेस्ट या ये बोल सकते हैं गुड प्रैक्टिस मानी जाएगी। तो अगर आप earthing का काम भी करते हैं तो भी आपके लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऐसी नॉलेज आपको वीडियोस में देखने को एक्चुअल में मिलती नहीं है। तो ये तो हो गई हमारी बेस्ट earthing. अब एक और इम्पॉर्टेंट सवाल कि how many earthing we need, ये सवाल अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं कि भैया earthing करवाएं तो करवाएं कितनी। तो इसका जवाब भी आपको इस स्लाइड में एक एक चीज़ क्लियर कट होकर मिल जाएगा। देखिए, अगर आपको earthing करवानी है तो अगर आपका 10 किलोवाट या उसके अबव का सिस्टम है तो ऐसी कंडीशन में आपको डीसी की, अगर देखिए 10 किलोवाट से कम का है तो आप सिंगल earthing की तरफ जा सकते हैं। पर मैं कहूँगा कि आपके पास अगर बजट अच्छा है तो earthing में कोई कंप्रोमाइज़ ना कीजिएगा। आपको डीसी साइड की earthing करवानी है दो earthing, और दो earthing में जो दोनों earthing जो हमारी अर्थ से कनेक्ट होंगी जाके, उसमें दो earthing के जो बीच का डिफरेंस है वो कम से कम दो मीटर या छः से सात फीट तक होना चाहिए। इससे अगर पास में ये earthing हो रही है तो आपकी ये earthing उतनी ज़्यादा यूजफुल नहीं होगी। और इसके साथ ही कुछ लोग कहते हैं कि अब मान लीजिए हम दो earthing नहीं करा पाएँ सर, तो हम क्या करें, हमारे पास उतना स्पेस ही मौजूद नहीं है कि हम दो earthing करा पाएँ, प्लांट तो लगा लिए, अब शहर में रहते हैं तो earthing कराएँ तो कराएँ कैसे। तो ऐसे में आप सिंगल earthing यूज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर बजट भी कम है तो भी आप सिंगल earthing यूज कर सकते हैं। ऐसे में आपको तीन मीटर की एक earthing किट लेकर earthing करवा लेनी है। इसके साथ ही यहाँ पर आप जो earthing करवाएंगे उसके बाद उसको अर्थ रेजिस्टेंस से जब चेक करेंगे टेस्टर से या चैप्टर से, तो उसकी जो earthing रेजिस्टेंस वैल्यू आ रही है वो बिलो देन थ्री ओम होनी चाहिए। कई लोगों के नहीं पता होता कि तीन ओम की वैल्यू लें, पाँच ओम की लें, सात ओम की लें। तो देखिए बिलो देन थ्री ओम है तो बेस्ट है, वैसे पाँच ओम तक ये एक मैनेजेबल हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं आती। तो ये तो हो गई डीसी साइड की earthing की बात। अब कि कई लोग सवाल भी होता है ना कि डीसी साइड में हमें क्या क्या आता है, किन किन चीज़ों को उस earthing से कनेक्ट करें। तो नंबर एक, आपका स्ट्रक्चर डीसी साइड earthing में कवर होगा। नंबर दूसरा, आपका solar पैनल या solar मॉड्यूल इस डीसी साइड की earthing में कनेक्ट होगा। आपका जो इन्वर्टर की बॉडी है वो इस डीसी साइड की earthing में कवर होगा जाके। और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ और कि जो हम लोग earthing में देखा है मैंने, कई बार लोग वायर यूज कर देते हैं। तो भैया अगर इतना पैसा खर्चा कर रहे हैं और एक सही earthing करवा रहे हैं तो वायर का यूज कभी ना करें। वहाँ पर आपको यूज करना है जीआई फ्लैट का, प्लेट का। ये क्या होती है, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये एक पत्ती नुमा आकृति की होती है जिनका जो डायामीटर होता है पच्चीस M M by three M M का होता है और ये एक बेस्ट प्रैक्टिस मानी जाती है हमारी earthing करने में। अगर आप इसको, इससे earthing कराते हैं तो ये मानिए कि आप एक बेस्ट earthing अपने घर पर करवा रहे हैं।
और इसके साथ जब भी earthing के लिए जो ये फ्लैट हैं, इन इन फ्लैट को आप जब earthing से कनेक्ट करवाते हैं ना, तो कई बार क्या करते हैं, वॉल में, दीवार में, ये जैसे ये पट्टी है इसको दीवार में ऐसे ठोकते चले जाते हैं, तो ऐसा नहीं करना है। यहाँ पर आपको इंसुलेटर यूज करना है और हर एक मीटर, एक मीटर के डिफरेंस में, एक या बहुत ज़्यादा तो डेढ़ मीटर तक के आप डिफरेंस में इस इंसुलेटर का यूज़ करें। आप ये स्क्रीन पे देख सकते हैं कि ऐसे आपको इस earthing में करना है जाके। अगर आप इस तरीके से सिस्टमेटिक ये earthing करेंगे तो आपकी एक बेस्ट प्रैक्टिस earthing मानी जाती है। ये तो हो गई dc earthing की बात, इसमें मिनिमम दो, नहीं सॉरी मिनिमम एक और नंबर ऑफ दो आपको earthing करवानी चाहिए। अब आता है क्वेश्चन दूसरा कि एसी साइड के लिए हमें earthing कितनी करानी है। तो दोस्तों एसी साइड के लिए भी आपको मिनिमम से मिनिमम दो earthing करानी चाहिए, क्योंकि डीसी और एसी के बीच में कम से कम 10 गुना का डिफरेंस देखने को मिलता है। तो अगर मान लीजिए कभी हाई इलेक्ट्रिकल फ्लो आ जाता है, ग्रिड में कोई प्रॉब्लम हो जाती है, तो ऐसे में अगर आपकी एक प्रॉपर एसी की earthing है तो वो आपके लिए एक बेस्ट प्रैक्टिस earthing मानी जाती है। और हाँ, इसका जो अर्थ रेजिस्टेंस टेस्टर से रिजल्ट आना चाहिए वो लेस देन थ्री ओम आना चाहिए, तभी आपकी वो earthing एक सही earthing मानी जाएगी। इससे ज़्यादा आ रहा है तो वो आपकी earthing एक सही earthing नहीं मानी जाएगी। अब इसके बाद भी एक सवाल आता है जिसका लोग बहुत सारी चीज़ें पूछते हैं जिसके बारे में, और वो है हमारा एल ए। एल ए मतलब लाइटिंग अरेस्टर, इसकी earthing कितनी करें। देखिए दोस्तों, एल ए की earthing एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। एल ए की earthing आपको कम से कम तीन earthing एल ए की करनी चाहिए। और एक और इम्पोर्टेंट सवाल कि एल ए को जब यूज करें तो mid of the solar panels के एल ए को यूज करें, क्योंकि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। वो लोग किनारे किनारे इसको एल ए लगा देते हैं और सोचते हैं वो उन्होंने बहुत अच्छा earthing कर दी है एल ए की, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और अगर सबसे अच्छी चाहिए तो आप बेंटोनाइट की एल ए की earthing करें जिसमें रेजिस्टेंस कम होता है, और जितना रेजिस्टेंस कम उतना ही अच्छा इलेक्ट्रिकल फ्लो आपको वहाँ पर देखने को मिलेगा। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, जब भी आप एल ए की earthing करें तो उसको किसी भी चीज़ ना एसी की earthing से ना डीसी की earthing से बिल्कुल भी कनेक्ट ना करें, क्योंकि अगर आप कनेक्ट करते हैं तो अगर आपके यहाँ हैवी इलेक्ट्रिकल फ्लो आता है, बिजली गिरती है, वो इलेक्ट्रो एल ए में आती है लाइटिंग अरेस्टर में, तो आपका सारा सिस्टम ख़राब करने के लिए वो पूरी तरह से जिम्मेदार होगी। तो ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो आप जब भी earthing कराएं तो earthing का ध्यान ज़रूर रखें। तो मैंने यहाँ पर हर एक चीज़ आपको समझाने का प्रयास किया है। और जो देखिए मैं सॉइल की बात करना था यहाँ पर भी दिखा दूँ, देखिए ये ब्लैक कंपाउंड है, ये ब्राउन कंपाउंड है। आपको घर डोमेस्टिक यूज पर ब्राउन कंपाउंड नहीं यूज़ करना, आपको करना है ब्लैक कंपाउंड यूज़। और ये आपको ऐसे 50 केजी की, 40 केजी की बोरी देखने को मिल जाएंगे। और ये है हमारा वो डिवाइस जिसके माध्यम से हम चेक करते हैं कि हमारा जो वैल्यू आ रही है earthing की वो कितनी आ रही है। और ये है हमारे इलेक्ट्रोड की राड जिससे हम लोग earthing करते हैं। तो I hope आप सभी लोगों को आज earthing की सही वैल्यू समझ में आई होगी।
अगर समझ में आई थी तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए थे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई अपडेट के साथ।